हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे विषय गणित की सारांशित मूल्यांकन फर्स्ट की WORKSHEET, सप्ताह है अट्ठारह, कक्षा है पाँच। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और जो समय आपका एक घंटे का रहेगा, अधिकतम अंक है पच्चा, पच्चीस, सॉरी, ठीक है। तो देखिए बच्चों, पहला प्रश्न आपको दिया गया है, नीचे दिए गए प्रश्नों में सही उत्तर पर सही का निशान लगाएं। तो बच्चों देखिए, आपको सही उत्तर पे सही का निशान लगाना है। तरल पदार्थ को मापने के लिए इकाई क्या है? बच्चों तरल पदार्थ यानी कि तेल हुआ, ठीक है, पानी हुआ, पेट्रोल हुआ, ऑयल हुआ, इन सभी को मापने के लिए हम कौन सी इकाई काम में लेते हैं? लीटर, ठीक है। अगला है नब्बे डिग्री से कम के कोण को क्या कहते हैं? बच्चों नब्बे डिग्री से जो कम का कोण होता है, ये हमारा नब्बे डिग्री होता है। इससे कम का जो हमारा कोई भी कोण होगा, ठीक है, इसे हम क्या कहेंगे? न्यून कोण, ठीक है बच्चों। अगला देखिए, पचास पैसा एक रुपये का कौन सा भाग है? तो बच्चों पचास पैसा एक रुपये का कौन सा भाग है? एक रुपये में कितने पैसे होते हैं? सौ पैसे। तो पचास पैसा कितना भाग होगा? तो बच्चों ये होगा एक बाय दो, ठीक है। एक किलोमीटर का एक बाय पच्चीस भाग कितना होगा? एक किलोमीटर का एक बाय पच्चीस भाग, एक किलोमीटर में बच्चों कितने मीटर होते हैं? हज़ार भाग, सॉरी हज़ार मीटर, हज़ार मीटर का एक बाय पच्चीस, ठीक है। तो ये कितनी बार जाएगा? चालीस बार, तो ये होगा चालीस मीटर। बच्चों यहाँ आप चालीस कर लेना, पचास की जगह ये गलत दिया हुआ है, उत्तर क्या हमारा बिल्कुल सही होगा, ठीक है। आप सभी को मैंने यहाँ बताया कि एक किलोमीटर में हज़ार मीटर होते हैं। अगर हम दो वर्गों को जोड़ते हैं तो नई आकृति क्या बनेगी? बच्चों दो वर्ग अगर हम जोड़ेंगे, ये देखिए इस तरह से, तो आकृति क्या बन जाएगी? आयत, ठीक है, तो ये होगा आयत। अगला है बच्चों, नीचे दिए गए प्रश्नों में सही के लिए सही और गलत के लिए गलत का निशान लगाओ। बच्चों ये भी हमारा पाँच अंकों का रहेगा प्रश्न, ठीक है। तो पहला है 700 मीटर एक किलोमीटर से ज़्यादा है, तो बच्चों एक किलोमीटर में हज़ार मीटर होता है, ठीक है, तो 700 मीटर एक मीटर से ज़्यादा है, तो ये हमारा गलत होगा। कैरम बोर्ड की आकृति वर्गाकार होती है, बिल्कुल सही, कैरम बोर्ड हमारा इस तरह से होता है। एक बाय चार घुमाव पर पवन चक्की की आकृति समान रहती है, तो बिल्कुल सही है ये भी। एक दिन का दो बाय तीन भाग सोलह घंटे होते हैं, तो बच्चों एक दिन में हमारा चौबीस घंटे होते हैं, चौबीस घंटे का दो बाय तीन हम देखेंगे तो कितना होगा?
सोलह घंटे, ये भी बिल्कुल सही है। समकोण का एक बाय तीन भाग तीस डिग्री होता है, तो बच्चों समकोण हमारा नब्बे डिग्री का होता है, इसका एक बाय तीन देखिए बच्चों, एक बाय तीन तीस डिग्री होगा, तो ये भी बिल्कुल हमारा सही होगा। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न तीन देखिए बच्चों, निम्न प्रश्न ग्यारह, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो। नीचे दी गई आकृतियों में समरूपता की रेखा खींचो। समरूपता की रेखा यानी कि इन्हें बराबर भागों में बांटें। तो बच्चों इसमें हम स्केल से एकदम सीधी लाइन इस तरह से खींचेंगे और इसमें हम स्केल से सीधी लाइन इस तरह से खींच के इन्हें बराबर भागों में बांट देंगे। ये हमारे दस अंक का प्रश्न है। ठीक है, अगला है बच्चों, नीचे दी गई डाक टिकट का क्षेत्रफल और परिमाप बताओ। प्रत्येक वर्ग ग्रिड की भुजा एक सेंटीमीटर है। ठीक है बच्चों, तो देखिए बच्चों यहाँ आपको डाक डाक टिकट आपको दिया गया है, इसका क्षेत्रफल और परिमाप आपको बताना है। तो देखिए बच्चों क्षेत्रफल एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह वर्ग सेंटीमीटर होगा, क्योंकि एक कितने का है, एक मीटर एक सेंटीमीटर का। परिमाप, परिमाप बच्चों देखिए ये चार है, ये तीन है, ये भी चार है और ये भी तीन है, तो सभी भुजाओं का जोड़ आप सभी को सूत्र पता है, तो इसे हम जोड़ लेंगे तो ये कितना आएगा चौदह, तो ये परिमाप हो जाएगा इसका चौदह सेंटीमीटर। अगला है बच्चों प्रश्न तेरह, पाँच बाय छः की तुल की चार तुल्य तुल्य भिन्न लिखो। बच्चों पाँच बाय छः की चार तुल्य भिन्न होगी, ग्यारह बाय दस बाय बारह, पंद्रह बाय अठारह, बीस बाय चौबीस और पच्चीस बाय तीस। ठीक है बच्चों, अगला है प्रश्न चौदह, सार्डिन मछली की कीमत पचास रुपये पर किलोग्राम है, आपके पास कुल राशि दो सौ रुपये है, इस राशि से आप कितनी मछलियाँ खरीद सकते हैं? तो देखिए बच्चों आपको बोला गया है कि आपके पास कुल राशि दो सौ रुपये है, दो सौ रुपये है, पचास रुपये पर किलोग्राम उसकी कीमत है, तो हम कितने खरीद सकते हैं? तो इसको दो सौ से पचास का भाग देंगे तो यहाँ आएगा चार, तो चार किलोग्राम हम मछली खरीद सकते हैं। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न पंद्रह है, नीचे दी गई आकृति को पूरा करें ताकि इसका क्षेत्रफल बारह वर्ग सेंटीमीटर हो जाए। तो बच्चों इस आकृति को आप किस तरह से पूरा करेंगे कि इसका जो क्षेत्रफल है वो क्या होगा, बारह वर्ग सेंटीमीटर हो जाए। तो देखिए बच्चों इस आकृति को हम किस तरह से बनाएंगे, इस आकृति को बच्चों हम कुछ इस तरह से बनाएंगे, ये इस तरह से। ठीक है, ये इस तरह से हो जाएगा। अब देखिए इसका वर्ग का ये आना चाहिए बारह वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये आधा आधा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और एक ये बारह, ठीक है। तो ये हो गए बारह। ये हमने बारह वर्ग सेंटीमीटर इसको पूरा बनाकर भी बता दिया। अगला है बच्चों चित्रात्मक आधारित प्रश्न, ये है हमारे दो अंकों का, ठीक है। प्रश्न सोलह है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो। घड़ी की सुइयों से न्यून कोण बनाओ और समय भी बताओ। तो देखिए बच्चों आपको न्यून कोण बनाना बताना है, ठीक है, और समय भी बताना है। तो बच्चों न्यू कोण नब्बे डिग्री से कम। तो देखिए बच्चों हमारे यहाँ पे घंटे की सुई तीन पे है और मिनट की सुई एक पे है। समय बचा है बजा है बच्चों तीन बज के दस मिनट। न्यून कोण क्या होता है आप सभी को मैं बता देती हूँ। न्यून कोण होता है हमारा नब्बे डिग्री से कम का जो कोण होता है उसे हम न्यून कोण कहते हैं। अगला है बनाकर दिखाओ कि निम्नलिखित आकृतियों को एक बाय चार मोड़ और आधा मोड़ प्रदान करने के बाद वह कैसी दिखेंगी। तो देखिए बच्चों आपको बताना है कि ये आकृति किस तरह की दिखाई देगी। आकृति आपको इस तरह की दिखाई दी गई है, ठीक है। अगर इसे हम एक बाय चार घुमा देते हैं, इस तरह से अगर हम इसे घुमा देते हैं, ठीक है, तो ये एक बाय चार दिखाई देगी। और अगर इसे हम आधी घुमा देते हैं तो ये इस तरह से दिखाई देगी, ठीक है बच्चों। सबसे पहले तो आप ये चीज़ देखिए, ये ये हमारा जीरो डिग्री पे होता है, ठीक है, ये एक सौ अस्सी डिग्री पे, ये नब्बे डिग्री पे होता है, ये दो सौ सत्तर डिग्री पे होता है। तो इसे हम क्या कहते हैं, एक बाय चार, ये पूरा एक होता है, ये एक बाय चार होता है, ये एक बाय दो होता है और ये होता है तीन बाय चार, ठीक है बच्चों। तो ये किस तरह से चलता है देखिए, ये इस तरह से चलेगा, एक बाय चार, एक बाय दो और तीन बाय चार। तो देखिए बच्चों ये आकृति हमारी एक पूरी पे है, एक बाय चार यानी कि हम इसे इस तरह घुमाएंगे, फिर एक बाय दो इसे हम इस तरह से घुमाएंगे, ठीक है। तो इस इस चीज़ को घुमाएंगे हम इस तरह से, इस तरह से, ठीक है, इस तरह से ही होगा। अगला है बच्चों वर्णनात्मक प्रश्न, ठीक है। ये बच्चों कुछ भी नहीं है, ये गलती से यहाँ पे दे दिया गया है बॉक्स। वर्णनात्मक प्रश्न है, तीन अंकों का आपका ये है। रोहन के पास 25 टमाटर और 18 आलू हैं, वह एक बाय पाँच टमाटर और एक बाय तीन आलू सोहन को देता है। सोहन को कितने टमाटर और आलू मिलते हैं? तो देखिए बच्चों रोहन के पास कितने हैं, तो रोहन के पास सोहन को कितने देगा? ये देखिए सबसे पहले सोहन को टमाटर कितने देगा वो? रोहन के पास पच्चीस है तो उसने एक बाय पाँच दिए, तो यानी कि पाँच टमाटर दिए। और आलू कितने हैं बच्चों? रोहन के पास अट्ठारह, तो इसमें से एक बाय तीन यानी कि छः आलू दिए, ठीक है। अब मोहन को कितने दिए? तो बच्चों मोहन का भी देख लेते हैं। मोहन को टमाटर कितने दिए उसने? दो बाय पाँच, दो बाय पाँच यानी कि कितने दिए? दस, दस टमाटर दिए, ठीक है। और आलू, आलू अट्ठारह थे, आलू दिए तीन बाय छः, तो ये कितने दिए आलू? आलू दिए उसने नौ, ठीक है बच्चों। सभी को समझ में आया? इस तरह से आपको इसे सॉल्व करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा हो तो आप सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिख कर बताएँ कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और बच्चों जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी को एग्ज़ाम के लिए good luck. Thanks for watching the video. आप सभी का वीडियो देखने के लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद।